अगर पेड़ भी चलते होते करने इस चैप्टर बीटिंग करी थी न अब इसके शब दर्थ करते हैं यह शब दर्थ तनी तनी में इसके होता है जड़ से उपर का मुठा भाग जो होता है न जो वो तना होता है जो नीचे जड़ होती है जड़ से उपर हो जाता है बहुत तना कराता है जैसे देखिए यह जड़ है और यहां पर यह भाग जो है इसका यह तना है जट जट मिस तुरंत कोई भी काम तुरंत कर दो मधूर मधूर मिन्स क्यों होता है मीठे मीठे फल होता है इसमें मीठे फल आई है सताती सताती मिन्स क्यों होता है परिशान करती कोई भी चीज़ कोई हम परिशान करता है क्यों सता रहा है ऐसे बोलते हैं तो सताती है सताती मिन्स परिशान करना सुस्थाते सुस्थाते मिस्थ क्या होता है अराम करते हैं इसे हम कोई काम करते हैं ठल जाते हैं तो थोड़ेर रेस्थ कर लेते हैं आराम कर लेते हैं तो उसको सुस्थाते बोलते हैं बाड़ में वर्षा के काराण नदी का जल बहुत अधिक बरतना जब बहुत ज़्यादा बर्षा होती है तो पानी भर जाता है ना बहुत बाड़ जाती है नदी बहुत बढ़ जाता उसको बाड़ बोलते हैं अगर पेड़ भी चलते हो तो किसकी बाड़ जाते हैं तो तने में रसी बानकर भूख लंगने पर हम क्या करते भूख लंगने पर हम क्या करते तोड़ मधूर फल उसके खाते तोड़ मधूर फल उसके खाते ले उसके मधूर फल तोड़ कर खा लेती हैं जो भूख लगती ही में तो कजिकन कितने मजे हमारे होते हैं इस ढ Qué आ कहीं भी धूप सताती उसके नीचे जड़ सुस्ताते n लगती भूख अगर हमें भूख लगती तो लगती ही भूख यधी अचानक और यधी हमें अचानक भूख लगती तोड़ मधूरफल उसके खाते हैं तो हम यहां से मैचिंग कर दी ठीक है क्विता की पंक्तियां पूरी कीजिए बान तने में उसकी रसी जाएं इस कविता की कभी का नाम है इस कविता की कभी का नाम डॉक्टर दिविक्रमेक्ष है कभी की अनुसार कभ हमारे मज़े होते हैं जब पेड भी चलते होते तो हमारे मज़े होते ना कभी की अनुसार पेड अगर चल पाते तो कीचड़ बाड़ आने पर क्या करते हैं तो की चड़ बाडाने पर हम जड़ से पेर पर चड़ जाते पेर पर चड़ जाते न अब यह कोशन नमबर फोर है लिखो और सीखो तो यह शक्ष जो है इनको आप नीचे लिखेंगे पढ़ेंगे और लिखेंगे से पेर पेर नीचे लिखेंगे इसके बांध नीचे इसके रस्ती यहां पर जहां यहां पर कहीं यहां जट यहां पर जट लिख दिया, सुस्ताते यहां वर्षा यहां पर तोड यहां पर कीचड यहां पर बाढ चड यहां पर इसा शब्दा पढ़ेंगे अपने आप और लिखेंगे, आप देखें भाषा बोद में क्या है, वर्षा म पर रहा लगाना यह रा का एक रूप है रा का एक बेंजन है इसका प्रियोग चार रूपों में होता है रा का प्रियोग चार रूपों में होता है कितने रूपों में होता है चा कौन कौन से देखिए एक तो रहा ऐसे बनाते हैं सिंपल एक यह ऊपर रहा कर रहा बनता है और एक यह नीचे अक्षर के यहां पर रा लगता है और एक ऐसे रा लगता है अधिये शब्दों के में कैसे हम इसको यूज करेंगे शहर यह रा गया कार्ज कार्ज में यह उपर रा लग गया ट्रक में यह वला रा ऐसे यहां पर लग गया ड्रम में यहां पर यह रा लग गया भ्रम में यह लग गया प्रकाश में यहां प्रक में लग गया मिर्च में यह उपर लग गया भारत रा ऐसे लग गया रास्त्र में यह नीचे यह लगता है क्रम लिखने में का में लग गया धार्मा में ये उपर रा लग गया और लहर में यह रा ऐसे लिखा हुआ है ठीक है आप हमें देखिए इन शब्द में इन मात्रां को कैसे हम लिखना इसकी अ कॉर्ड़िंगर यह लिखेंगे रहे यह इसके शब्द लिख दिया है शहर लहर भारत अब यह उपर राल जो लगे में से कार्ज धार्म और क्या है मिर्च कार्ज मिर्च धार्म यहाँ पर लिख दिये आप ऐसी वाली मात्रा के कौन से शब्द है भ्राम क्रम प्रकाश यहाँ पर लिख दिये अब एक कोशन नमबर टू क्या है रा के वेभिन रूपों का प्रियोग करते भी दे गए चित्रों के नाम लिखिए यह क्या एक कार है यहाँ पर यूज हो क्या रा के यूज लिखने है वर्शा यह वर्शा लिख दिये वाला रा यूज हो सुबह का टाइम है सुबह मेरे सूरग उगरा है तो मैं लिख दिया सुपरभात यह प्रापे रा लग गया ट्रक ट्रक जा रहा है तो यहाँ पर नमबर ट्री इन्हें भी जानिये रिखा है पूर्ड विराम यह पूर्ड विराम है और यह कोशन मार्क प्रेंश्टिन होता है तुछ कर दिसे परण लगता है विर्म कोई बाक को पूरा करते हैं मेरा नाव प्रिया है के बाद में पूर्ड वराम लग गया तुम्हारा नाम क्या है अब यह कोशन मार्क लग गया ऐसे कि किसी से भी कोई प्रमी करते हैं तो इसक्ते ने यहां पर कोशनमाक लग जाता है आपarm बताना है इन बाख्यों के अंत में कौन सा भत में लगेगा आपके कोशनमाक選ा लगेगा मां भूमने गई है यह आप यहां पर पूर्ण ब्राम लग गया माने मुझे खिलोना दिलाया तो यह पूर्ण ब्राम हो गया उसने बता रहा है ना वो यहां पूर्ण ब्राम क्या आपने कोई पौधा लगाया है अब इसमें कोशन मार्क लग गया ना क्या लगा दिया उसने तो वो आपसे पूछ रहा ह कि आपने कोई पॉदर लगाया है तो यहां क्या जाएगा कोशन मार्क पेड़ पर कौन सा फल लगा है अब पूछ रहा है कि पेड़ पर कौन सा फल है तो कौन सा लग गया तो यहां पर क्या हो गया कोशन मार्क यह मेरी किताब है यह बता रहा है वह मेरी किताब है तो यहां पर पूर्ण बिराम ओके आपी सारी एक्सराइज अपनी बुक में करेंगे और समझेंगे जो ना समझ गया है वो मुझे पूचेंगे थैंक ये और है नाइस डे